परिचाए बच्चो आज हम अमलिये, ख्षारिये वा उदास्वीन विलियन को पहचानने के लिए एक प्रयोग करेंगे ठीक है सेर सबसे पहले एक पूंद विलियन नीले लिटमस पेपर पर डालें यदि ये लाल हो जाता है तो इस कार्थ है कि ये अमलिये वहवाहार प्रदशित करता है इसके बाद विलियन की एक पूंद लाल लिटमस पेपर पर डालें यदि ये नीला हो जाता है तो ये एक शारिये वहवाहार को प्रदशित करता है और अंत में हम तीसरे समाधान के लिए परीक्षन करेंगे, जिसमें रंग आप परिवर्थित रहता है, जिसकार्थ है कि विलियन उदासीन है, अर्थात हम कह सकते हैं कि सामय अवस्था में है. सेर, ये सामय अवस्था क्या है? सामय अवस्था वो इस्थिति होती है, जिसमें चार के अणों की संख्या, अम्ल के अणों की संख्या के बराबर हो जाती है. आईए इस बारे में और अधिक जाने. इस पार्ट में आप भौतिक और रासाइनिक समयवस्था की बारे में अध्यन करेंगे। उद्दिश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्निकरने में सक्षम हो जाएंगे। विलियन में आईनी समयवस्था का वणन करदां। अमल, शार वा लवण की अवधारण की चर्चा करना। पीच स्केल का वरणन करना। अमल शक्ति को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा करना। लवणों के जल अपघटन और उनके विलियन के पीच की चर्चा करना। बफर विलियन का वरणन करना। विलियता गुणन फल इस्थिरांग को परिभाशित करना विलियन में आयनिक सामय अवस्था सोडियम क्लोराइट जैसे पदार्थ का जलिये विलियन सल्फियोरिक अम्ल इत्यादी में से विद्युत का प्रवाह होता है जबकि शरकरा यूरिया इत्यादी के जलिये विलियन में से विद्युत का प्रवाह नहीं होता है वे पदार्थ जिन में से होकर विद्धुत का प्रवा होता है विद्धुत अब घट्टे यानी इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं जबकि जिन पदार्थों से होकर विद्धुत का प्रवाहर नहीं होता है वे विद्ध अनपघटे यानी नौन इलेक्टोलाइट कहलाते हैं वे विद्ध अनपघटे जो अपने विलियन में लगभग पून रूप से आयनी क्रित हो जाते हैं प्रवल विद्ध अनपघटे कहलाते हैं और वे विद्धत अबघट्टे, जो अपने विलियन में अपून रूप से आयनिक रित होते हैं, दुर्बल विद्धत अबघट्टे कहलाते हैं। वो सामयवस्था जिसमें जलिये विलियन में आयन संबध्ध होते हैं, आयनिक सामयवस्था कहलाती है। अमल चार वा लवन विद्धत अब घटे अमल चार वा लवन कुछ भी हो सकते हैं अमलों का स्वाद खट्टा होता है सिरके में एसिटिक अमल होता है इमली में टार्टरीक अमल होता है अमल नीले लिटमस पेपर को लाल बनाते हैं क्षारों का स्वाद कड़वा होता है। वे लाल लिटमस पेपर को नीला बनाते हैं। कास्टिक सोडा, वाशिंग सोडा सामानी रूप से इस्तिमाल होने वाले क्षार हैं। अमल चार वालवन अमलों वाक्षारों की अरेनियस अवधारणा अमल वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर H प्लस आयनों की सांद्रता में प्रिधी करता है। जबकि शार वह पदार्थ है जो जल में मिलाए जाने पर OH माइनस आयनों की सांद्रता में प्रिधी करता है। दुर्बल अमल कहलाते हैं। इलेक्ट्रॉन की हानी से निर्मिद होता है इसलिए ये एक साधारण प्रोटॉन है और सौतंद्र रूप से विद्यमान नहीं रह सकता है। इसलिए एसा माना जाता है कि ये H3O plus के रूप में जल के साथ से योजन में जल मिश्रित स्वरूप में विद्यमान रहता है। H3O plus आयन हैट्रोनियम आयन कहलाता है। इसी प्रकार हैड्रॉक्सिल आयन जल मिश्रित होकर H3O2 माइनस आयन बनाता है। ब्रॉंस्टेड लॉरी अम्ल एवं ख्षार उनके अनुसार अम्ल वो पदार्थ है जो प्रोटॉन प्रदान कर सकता है। और अम्ल के रूप में कारे करता है। पश्चवर्थी अभिक्रिया में NH4 प्लस आयन एक प्रोटॉन OH- आयन यानि क्षार को देता है और अम्ल के रूप में कारे करता है। अम्ल के रूप में OH-H2O का संयुग में क्षार है और NH4 प्लस NH3 का संयुग में अम्ल है। अम्ल क्षारक युग्म जैसे की H2O बटे OH- और NH4 प्लस बटे NH3 जनका निर्मान प्रोटॉन की हानी या प्राप्ति से होता है। संयुग में अम्ल क्षारक युग्म कहलाते हैं। उधारन निम्न ब्रॉंस्टेट क्षारों के लिए संयुग में अम्ले लिखें। H2O NH3 और C2H 5OH विलियन संयुग में अम्ल का निर्मान प्रोटॉन की प्राप्ति से होता है। इस तरह दिये गई क्षारों के लिए संयुग में अम्ल निम्न हैं। H2O के लिए संयुग में अम्ल H3O+, NH3 के लिए संयुग में अम्ल NH4+, C2H5OH के लिए संयुग में अम्ल C2H5OH2+. लेविस अमल एवं ख्षार लेविस की अवधारना के अनुसार अमल वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युग्म को ग्रहन कर सकता है ख्षार वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युग्म को प्रदान कर सकता है उधारन के लिए अभिक्रिया में BF3 अम्ल के रूप में कारी करता है अम्लों एवं क्षारों का आइनन जल और इसके आइनी कुत्पादों का आइनन इस्थिरांख शुद्ध जल एक दुर्बल विद्युत अब घट्ट है और समीकरण के अनुसार आइनी कृत होता है अथवा सामाने रूप से इस तरह से लिखा जाता है जिसके लिए आइनन इस्थिरांख निम्न के द्वारा निरूपित किया जाता है KI बढ़ाबर H प्लस की सांद्रता गुणे OH- की सांद्रता बटे H2O की सांद्रता चुकी जल आशिक रूप से आइनी क्रेथ है इसकी ग्यात होने वाली सांद्रता आशिक रूप से आइनी क्रेथ होगी इसकी सांद्रता आइनन स्थिरांग के आई के साथ संयोजित हो सकती है और एक नया स्थिरांग देती है जो जल का आइनिक गुणनफल के डबल्यू कहलाता है माना ये समिकरण एक है शुद्द जल में OH- की सांद्रता H- के बराबर होती है इसलिए 25 डिगरी सेल्सियस पर जल में H- कमान ग्यात किया जाना है इस तरह 25 डिगरी सेल्सियस पर आइनिक गुणनफल कमान बराबर है पी एच उसकेल विलियन के पी एच हाइडोजन आइन सांद्रता के रणात्मक लगुगणक के रूप में परिभाशित किया जा सकता है 25 डिगरी सेल्सियस पर उदासीन चल के लिए पी एच बराबर माइनस लॉग एक दशमलोग शूनने गुणे दस की घात माइनस साथ जोकी साथ के बराबर है 25 डिगरी सेल्सियस पर हम लिए वाक्षारिये का समरूपी पी एच क्रमशा साथ से कम और साथ से अधिक होगा हम पी ओ एच स्केल को हाइड्रॉकसिल आयन सांद्रता के रणात्मक लगू गणक के रूप में परिभाशित कर सकते हैं पी एच तथा पी ओ एच दोनों एक दूसरे से निम्न समीकरण के द्वारा संबद्ध हैं पी एच प्लस पी ओ एच बराबर पी के डव्ल्यू पी के डव्ल्यू कमान पच्चीज डिग्री सेल्सियस पर चौदा है पी के डव्ल्यू हाड्रोजन और हाइड्रॉकसिल आयनों की आपेकशिक सांद्रता को नियंत्रित करता है क्यूंकी उनका गुडन फल इस्थिर रहता है दुर्बल अमलों का आइनन इस्थिरांग दुर्बल अमल एच एक्स के विशे में विचार करें जो की जली जलीन में आशिक रूप से आयनिक रित होता है और इसे HX की आरंभिक सांद्रता के रूप में निरूपित किया जा सकता है, जो माना किसी है? माना आइनन परिवर्दन का प्रसार अलफा है, तो HX सांद्रता C-C अलफा है, H3O सांद्रता प्लस C अलफा है, तथा X- सांद्रता प्लस C अलफा है. अभी करिया के लिए साम में इस्तिरांग है के ए बराबर सी वर्ग अल्फा वर्ग बटे सी गुडें एक माइनस अल्फा के ए बराबर सी अल्फा वर्ग बटे एक माइनस अल्फा के ए को अमल एचेक्स का व्योजन या आइनन इस्तिरांग कहा जाता है इसे molar सांधरता के रूप में निरूपित किया जा सकता है hydrogen ion सांधरता का pH scale प्राप्ट करने के लिए विस्थारित किया जा सकता है दुर बल्ख्षारों का आइनन दुर्बल ख्षार XOH के आइनन को इस प्रकार निरूपित किया जा सकता है चार के आइनन के लिए साम में स्थिरांग को केबी द्वारा निरूपित किया जा सकता है और ये चार आइनन स्थिरांग कहलाता है इसे निमन रूप में दर्शाया जाता है यदि आरंबिक सांद्रिता C है और चार के आइनन के मात्रा अलफा है तो साम में इस थिरांग को निम्न रूप में लिखा जा सकता है के बी बराबर C अलफा वर्क वटे एक माइनस अलफा हाइडोजन आइन सांद्रिता का pH स्केल प्राप्त करने के लिए विस्तारित किया जा सकता है के ए और के बी के मध्धे संबंध अभिक्रिया के लिए साम में इस थिरांग एकल अभिक्रियाओं का गुडन फल होता है इसे निम्ना नुसार प्रदशित किया जा सकता है 1, K2, K3 इत्यादी संयुग में अमल क्षारक युगल के लिए K, A, K, B बराबर K, W दूई तथा बहुक्षार की अमल एवं दूई तथा बहुअमली एकशार वे अम्ल जिनके एकणों में से एक से अधिक आइनन योग के हाइटोजन परमानों होते हैं बहुक्षाइर की अम्लों के रूप में जाने जाते हैं दुईक्षार की अमल H2M के लिए माना ये अभिक्रिया एक है, माना ये अभिक्रिया दो है, अभिक्रिया एक के लिए सामिस्थरांग निम्न है. KAA को प्रथम आइनन इस्थरांग कहा जाता है, अभिक्रिया दो के लिए सामिस्थरांग निम्न है. के ए दो को दुईतिय आइनन इस्तिरांग कहा जाता है स्थिर्व वैद्धुत्पल अधिक होने के कारण के ए एक के ए दो से बड़ा है अमल सामर्थ को प्रभावित करने वाले कारक आबंद सामर्थ है अमलिये प्रोटॉन और अन्य शेश अनुओं के मद्धे आबंद की सामर्थ का अमलता पर प्रभाव पड़ता है सामाने रूप से आबंद जितना दुर्बल होगा अमल की अमलता उतनी ही अधिक होगी आबंद दुरुमर्था अमलिये हाइडोजन एवं अन्य परमाणूं के मद्धे उच ध्रुवी आबंद प्रोटॉन के लिए अनुओं को छोड़ना आसान बनाता है और इसे अध्रुवी आबंद की तुल्ना में अपेक्षा कृत अधिक अमलिये बनाता है उसे पंक्ति में तत्वों की अमलों के लिए आबंद सामर्थ एक दूसरे के और अधिक समानता की ओर प्रावृत्त होते हैं और इसलिए अम्लिकी सामर्थ निर्धारण में आबंध की ध्रुवन्ता महत्पून भूमी का निभाता है, क्योंकि ध्रुवन्ता संबंधित परमाणों की वैद्युत रनात्मक्ता पर निर्भर होती है. अमली की समर्थ में वेद्यत रनात्मक्ता के साथ बढ़ोत्री की प्रवृत्ती होती है क्यूंकि आबंध अधिक ध्रुवर्ता की ओर प्रवृत्ति होता है। अमलों एवंक्षारों के आयनन में उभे निष्ट आयन प्रभाव। हम जानते हैं जलिये SCl प्रवल अमल है। ये जलिये SCl आयन प्रदान करता है जो एसिटिक अमल आयनन के लिए समीकरण में दाएं पक्ष में उपस्तित है। ली चैतिलियर के सिध्धान्त के अनुसार सामिस सैयोजन बाई और इस्थानांत्रित हो जाएगा। एसिटिक अमल के आयनन की मात्रा में एक प्रवल अमल के मिलाए जाने पर कमी आती है। एसिटिक अमल के आयनन में जली एसिएल द्वारा ये कमी उभैनिस्थ आयन प्रभाव का एक उधारण है। लवणों का जलाब खटन तथा उनके विलियनों का पिएज। जलाब खटन वह प्रक्रिया है जिसमें जल लवण से अभिक्रिया करके अमल एवं क्षार बनाता है। दुर्बल अमल एवं प्रबल क्षार वाला लवण। लवण Mx का जलाब खटन इस प्रकार का है। Mx के विलियन में प्रबल क्षार MOH का पून वियोजन होता है, जबकि दुर्बल अमल Hx लगभग अवियोजित रहता है। इस प्रकार के विलियन का pH सास से अधिक होता है। लवणों का जलाब खटन एवं उनके विलियनों का pH प्रबल अमल एवं दुर्बल क्षार का लवण। लवण Mx का जलाब खटन इस प्रकार का है। Mx के विलियन में प्रबल अमल Hx का पून वियोजन होता है, जबकि दुर्बल क्षार MOH लगभग अवियोजित रहता है। इस प्रकार के विलियन में pH 7 से कम होता है दुर्बल अमल एवं प्रबलक्षार वाला लवण लवण MX का जलाब घटन इस प्रकार का है MX विलियन में दुर्बल अमल और दुर्बलक्षार दोनों आशिक रूप से अवियोजित सौरूप में रहते हैं इस प्रकार के विलियन का pH निमन है pH पराबर 7 प्लस 1 बटे 2 गुने PKA माइनस PKB यदि PKA माइनस PKB कमान pH 7 से अधिक है वा धनात्मक है और यदि PKA माइनस PKB कमान pH 7 की अपिक्षा कम है वा रनात्मक है बफर विलियन बफर विलियन को ऐसे विलियन के रूप में परिभाशित किया जाता है जो अम्ल याक्षार की अल्प मात्रा मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का प्रतिरोध करता है बफर क्रिया बफर विलियन की वहक्षमता है जो अम्ल वाक्षार मिलाए जाने पर pH में परिवर्तन का प्रतिरोध करती है बफर क्रिया कहलाती है नाइट्रिक अम्ल या हाइड्रो क्लोरिक अम्ल जैसे प्रभल अम्ल कम pH पर बफर की रूप में कारे करते हैं अल्प विले लवणों की विलेता साम में किसी विलियन में विलेता लवण की लेटिस एंथेलिपी यानी पूरोश्मू तथा आइनों की विलाए की योजन एंथेलिपी पर निर्भर करती है विलेता गुणन फल इस्थिरांग किसी अल्प विले लवण के लिए जो सामय वस्था स्थापित करने के लिए वियोजित होता है विलेता गुणन फल इस्थिरांग को निम्न रूप में परिभाशित किया जा सकता है इलेक्ट्रो लाइट सूत्र में जहां AY प्लस वा BX माइनस संबंदि धनात्मा केवं रनात्मा काईनों को निर्दिष्ट करते हैं और X वा Y इन आईनों की संख्या को निरूपित करते हैं इसलिए दिये गए तापमान पर किसी अल्प विले लवन के विलेता गुणन फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आईनों की संख्या की अवरित्ति के बराबर होती है जिसमें प्रतेक सांदरता पत की घात विद्द अबघटनों के वियोजन को प्रदशित करने वाले समीकरण में आने वाले आईनों की संख्या की अवरित्ति के बराबर होती है लवन की विलेता ग्यात होने पर इसके विलेता गुणन फल की गणना की जा सकती है उधारन के लिए मान लें A B लवण है किसी विशिष्ट तापमान पर इसकी विलेयता S मोल प्रति लीटर है लवण के S के मोल आइनी करित होकर A प्लस के S मोल तथा B माइनस के S मोल देते हैं K S B बराबर है A प्लस की सांदृता गुणे B माइनस की सांदृता के जो की बराबर है S कुडें S यानी S वर्ग के आइनिक लवणों की विलेयता पर उभेनिष्ट आइन प्रभाव यदि N A C L विलियन में A G C L विलियन मिलाया जाए जिन में उभेनिष्ट आइन के रूप में C L माइनस है तो A G C L की विलेयता कम हो जाएगी क्यूंकि N A C L से C L माइनस निकल कर A G प्लस के साथ संयोजित होकर बनाता है इसी प्रकार यदि इसके एक आयन की सांदरता में कमे आती है तो दोनों आयनों की सांदरता बढ़ाने के लिए एक बार पुना K S P बराबर Q S P होने तक आधिक लवन वियोचित होगा ये इसके लिए भी लागू होता है जो की N A C L विलियन में H C L का इस्तिमाल करते हुए C L माइनस दोरा अवक्षेपित होता है उभेनिष्ट आयन प्रभाव को किसी विशेश आयन के लगभग संपून अविक्षेपन के लिए उप्योग किया जाता है क्यूंकि द्रविमान निर्धारन दोरा भारात्मक आकलन हे तो इसके आंशिक विले लवन का की S P मान बहुत कम होता है क्या आप जानते हैं प्रभल अमल उच्छ रूप से संक्षारक होता है उधारन के लिए सल्फियूरिक अमल वे धात्मों को वियोजित कर सकते है जो ख्षार जल में वियोजित हो जाता है ख्षारक कहलाता है जब आप किसी अमल को ख्षारक में मिलाते हैं तो दोनों उदासीन हो जाते हैं. अम्ल और क्षारक एक साथ अभिक्रिया करके लवन और जल बनाते हैं. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं. वह साम में जिसके जलिये विलियन में आयन संबलित होते हैं आयनिक साम में कहलाता है. अरेरियस के अनुसार अमल वो पतार्थ है जिसे जल में मिलाने पर H प्लस आयनों की संद्रता में बढ़ोत्री होती है. जबकि क्षार वो पदार्थ है जिसे जल में मिलाने पर OH minus आएनों की संद्रता में बढ़ोतरी होती है बॉन्स्टेड एवं लॉरी के नुसार अम्ल वो पदार्थ है जो एक प्रोटॉन प्रदान कर सकता है वह क्षार जो अम्ल द्वारा त्यागे गए प्रोटॉन के कारण बनता है अम्ल का सयुग में क्षार कहलाता है जबकि वो अम्ल जो अक्षार द्वारा ग्रहन किये गए प्रोटॉन के कारण बनता है अक्षार का सयुग में अम्ल कहलाता है लेविस के नुसार अम्ल वो पदार्थ है जो एलेक्टॉनों के युग्म को ग्रहन कर सकता है क्षार वो पदार्थ है जो इलेक्ट्रोनों के युग्म को प्रदान कर सकता है किसी विलियन के पीच को हाड्रोजन आयन की सांडरता के रिनात्मक लगोगणक के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जलाब खटन वह प्रक्रम है जिसमें जल लवन के साथ अभिक्रिया करके अम्ल और ख्षार बनाता है बफर विलियन को उस विलियन के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जो अल्प मात्रा में अम्ल याक्षार मिलाए जाने पर पीच में परिवर्तन का विरोध करता है दिये गए तापमान पर किसी अल्प विलै लवन के विलैता गुड़न फल को संत्रिप्त विलियन में इसके आइनों की सांधरता का गुड़न फल के रूप में परिभाशित किया जा सकता है जिसमें प्रतेक सांद्रतापत की घात वित्वत अबघटनों के वियोजन को प्रदशित करने वाले समिकरण में आने वाले आइनों की संख्या की आवरित्ति के बराबर हुती है